पाकिस्तान में कल वोटिंग, आज दो धमाके 27 की मौत। पाकिस्तान चुनाव से एक दिन पहले बलूचिस्तान में दो ब्लास्ट हुए। पहला धमाका पिशन शहर में हुआ, इसमें पंद्रह लोगों की मौत हुई और तीस घायल है। पाकिस्तानी मीडिया जियो news के मुताबिक ये धमाका निर्दलीय उम्मीदवार असफंद यार खान काकड़ के ऑफ़िस के बाहर ब्लास्ट हुआ। धमाके के दौरान काकड़ दफ्तर में मौजूद नहीं थे। वहीं दूसरा धमाका बलूचिस्तान के ही किला सैफुल्लाह में जेयूआईएफ पार्टी के कैंडिडेट मौलाना अब्दुल वासे के ऑफ़िस के बाहर हुआ। वो सुरक्षित है। हालाँकि इस हमले में 12 लोगों की मौत हो गई है, जबकि 10 घायल हुए हैं। दोनों धमाकों में कुल 27 लोगों की मौत हो गई। पाकिस्तान में 8 फरवरी को आम चुनाव और सभी प्रांतों में चुनाव है। पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन ने हमलों को लेकर बलूचिस्तान के चीफ सेक्रेटरी और पुलिस से रिपोर्ट की मांग की। बलूचिस्तान के केयरटेकर सूचना मंत्री जना चकचई ने कहा, पहला धमाके की प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन से पता चला है कि विस्फोटक सामान एक बाइक में रखा था। इस हमले की जाँच की जा रही है, वहीं दूसरे धमाके की वजह सामने नहीं आई। इधर बलूचिस्तान के मुख्यमंत्री अली मर्दान खान डोमकी ने हमलों की निंदा की है। उन्होंने कहा, ऐसी घटनाएँ शांतिपूर्ण चुनाव की प्रक्रिया को कमज़ोर करने की एक साजिश। हमले में शामिल लोगों को कड़ी सजा दी जाएगी। हम घायलों की मदद के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं।